मार्केट में जो पतासे वाला पानी होता है उसमें बहुत ही ज़्यादा मिलावट होती है, तो मैं आज आपके लिए लेकर आई हूँ घर पर पतासे वाला पानी कैसे बनाएं, शुद्ध बनाएंगे, कुछ टिप्स और ट्रिक जानेंगे। तो ये वीडियो बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। तो फिर चलिए ये वीडियो फटाफट से शुरू कर लेते हैं। पतासे का पानी बनाने के लिए दो तीन मसाले तैयार करेंगे, फटाफट से बन जाते हैं। एक नॉन स्टिक पैन ले सकते हो या मिट्टी का तवा लीजिएगा। नीचे से गैस ऑन करके इसमें जीरा और काली मिर्च ऐड करेंगे। एक लीटर पानी बनाएंगे, उसके अकॉर्डिंग मैं ये मेजरमेंट बता रही हूँ। हाफ चम्मच आपको जीरा लेना है और दस पंद्रह काली मिर्च। इन दोनों को जलाना नहीं है, मीडियम फ्लेम करके हल्का सा इन्हें भूनेंगे। जीरे का कलर हल्का सा चेंज हो जाए, अब अपन नीचे से गैस बंद कर देंगे और एक ओखल मूसली लेकर इसमें कन्वर्ट कर देंगे। जो मैंने जीरा भुना है उसमें ये देखिए थोड़ा सा भी जीरा जला हुआ आपको नहीं दिख रहा है ना। अगर आपका जल जाएगा तो हल्का सा इसे कड़वा कड़वा टेस्ट देगा, इसलिए आपको जलाना नहीं है। और ओखल मूसली में इसे डालकर ओखल मूसली में इसे डालकर बारीक पाउडर बना लेंगे। आप एक साथ भी पाउडर बना सकते हो और स्टॉक में भी रख सकते हो। मैं यहाँ पर अभी के लिए बना रही हूँ तो ओखल मूसली काम में ले रही हूँ। आप मिक्सी में भी इसे ग्राइंड कर सकते हो। ऐसे आपको इसका पाउडर बना लेना है। अब दूसरा मसाला तैयार करेंगे। आपके पास सूखा पुदीना हो तो आप सूखा पुदीना ले सकते हो, फ्रेश पुदीना हो तो आप फ्रेश पुदीना भी ले सकते हो। मेरे पास फ्रेश पुदीना था तो मैंने उसे थोड़ा सा ग्राइंड कर लिया है। एक लीटर पानी बना रहे हैं, उसमें आपको 100 ग्राम पुदीना का पेस्ट लेना है। अब तीसरा मसाला तैयार करेंगे, उसके लिए आप केरी ले लीजिएगा। केरी ना हो तो इमली ले लीजिएगा, इमली वाला पानी हो जाएगा वो। अगर आपकी केरी ज़्यादा खट्टी है तो आपको एक केरी लेनी है और थोड़ी सी ऐसे मीठा है और खट्टी भी है तो आप दो केरी ले लीजिएगा। और एक बर्तन में मैंने पानी लिया है, इसमें नमक ऐड करेंगे। नमक इसलिए ऐड कर रहे हैं ये बाद में फीकी ना लगे। और जो अपन ने केरी ली है वो ऐसे साबुत की साबुत ही पानी में डालकर बॉईल कर लेंगे। आपको क्यूब दिख रहे होंगे, उनकी मैं क्या है सब्ज़ी बनाऊंगी और जो अपन पानी बना रहे हैं उसके लिए साबुत ही बॉईल करेंगे। चौथे मसाले में आपके पास बूंदी हो तो आप ले सकते हो और ये ऑप्शनल है, नहीं हो तो लीव भी कर सकते हो। और ऐसा चिल सा पानी लेना है। ये देखिए आपको थोड़ी सी इसमें आइस भी दिख रही होगी, ये बिल्कुल ठंडा पानी है। इस ठंडे पानी को आपके पास मटकी हो या मिट्टी का कोई बर्तन हो उसमें कन्वर्ट कर लीजिएगा। नॉर्मल बर्तन में भी आप बना सकते हो, लेकिन मिट्टी के बर्तन में ये और ज़्यादा टेस्टी बनता है। जब तक अपने ये सारे काम हुए तब तक अपना कच्चा मैंगो भी बॉईल हो चुका है। अब नीचे से गैस बंद करके इसे बाहर निकाल कर ठंडा करेंगे।
केरी ठंडी हो जाने के बाद ऐसे आपको दबाव लगाना है बिना इसे खोले ही। इससे क्या है, ये पूरा अंदर से रस छोड़ देगी। अब जो ये केरी के ढक्कन लगा हुआ है इसे अपन खोल देंगे। सिम सिम खुल भी गया है। जो अपन ने मटकी में पानी लिया है उसमें ये सारा का सारा अपन डाल देंगे और गुठली को बाहर निकाल लेंगे। पूरा ऐसे मैश करना है पानी में। पूरा रस निकाल देने के बाद छिलके को और गुठली को बाहर निकाल देंगे। ये मैंने पूरा रस निकाल लिया है। इसमें पुदीने का पेस्ट ऐड करेंगे जो अपन ने बनाया और मिक्स कर लेंगे। आप बिल्कुल स्मूथ बनाना चाहो तो इस टाइम आप एक बार मिक्सी में फेंट लीजिएगा, लेकिन मुझे ऐसे थोड़े से ऐसे रेसे रेसे से अच्छे लगते हैं। एक लीटर में आपको एक चम्मच भुना हुआ जीरा और काली मिर्च का पाउडर ऐड करना है। ये हाफ लीटर की है तो मैं इसमें ऐड कर रही हूँ हाफ चम्मच और हाफ चम्मच ही काला नमक। टेस्ट के अकॉर्डिंग सिंपल नमक ऐड कीजिएगा और नाम मात्र की इसमें रेड चिल्ली पाउडर ऐड करेंगे और ऊपर से बूंदी। ये पानी आप सुबह या आफ्टरनून में पियोगे नॉर्मल तरीके से तो लू नहीं लगेगी, जुकाम खांसी नहीं होती है और अपच की समस्या होती है वो भी नहीं होती है। बूंदी ऐड कर लेने के बाद इसे मिक्स कर लेंगे और ये लीजिए अपना पतासे वाला पानी बनकर तैयार हो चुका है। इसे एक गिलास में कन्वर्ट करके पीजिए, आप सिंपल भी पी सकते हो इसे। ये शरीर में जाकर थोड़ा सा भी नुकसान नहीं करेगा। मार्केट वाला जो अपन पानी पीते हैं वो शरीर में जाकर नुकसान ही करता है क्योंकि वो मिलावट करते हैं, इसी वजह से। दस मिनट में बन जाता है, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगाता है। गर्मियों में बच्चों के लिए ऐसे बनाइए आप घर पे ही, उन्हें मज़ा आ जाएगा। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं सरोज शर्मा मिलती हूँ एक ऐसी नई recipe और एक नए टेस्ट के साथ।